क्या हुआ जब कुंभ मेले के दौरान गंगा नदी में एक लड़की अचानक हवा में उड़ने लगी? उसे देखकर सभी लोगों के रोंगटे खड़े हो गए। वाकई में यह चमत्कारिक घटना जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे, जिसे हमें लिखकर भेजा है आदर्श जी पवार ने, जो कि कानपुर में रहते हैं। आदर्श जी ने हमें बताया कि मेरी शादी को दो साल हो चुके थे और हमें संतान की प्राप्ति नहीं हो रही थी। ऐसे में मैं और मेरी पत्नी हम दोनों ही बहुत परेशान थे। एक दिन एक महिला ने हमें पास स्थित एक आश्रम में जाने के लिए कहा। वहाँ जो बाबा थे उस समय वे बहुत चमत्कारिक बताए जा रहे थे। जब मैं अपनी पत्नी के साथ उस आश्रम में पहुंचा तो बाबा ने हमसे कहा कि अगर तुम संतान प्राप्ति चाहते हो तो तुम्हें महादेव की पूजा करनी होगी और संतान प्राप्ति के बाद आने वाले हरिद्वार कुंभ मेले में उसे दर्शन हेतु ले जाना होगा। दोनों ही पति पत्नी ने बहुत अच्छे मन से महादेव की पूजा की। महादेव प्रसन्न हुए और आदर्श जी के यहाँ एक बहुत ही सुंदर पुत्री का जन्म हुआ। उस समय आदर्श जी और उनकी पत्नी के खुशी का ठिकाना नहीं था। वे बहुत खुश थे और महादेव का शुक्रिया अदा कर रहे थे। अब दोस्तों देखते ही देखते तीन से चार साल बीत गए और महाकुंभ का समय आ गया। चूँकि आश्रम वाले बाबा ने कहा था कि जब संतान प्राप्ति हो जाती है तो उसे आने वाले कुंभ मेले में दर्शन हेतु जरूर ले जाना, तो हमें वो मन्नत तो पूरी करनी ही थी। उसके बाद मैंने हरिद्वार जाने वाली ट्रेन में अपने परिवार के साथ छोटी बच्ची का रिजर्वेशन करवा लिया। हम सभी बहुत ही खुश थे। मस्ती मजाक करते हुए, एंजॉय करते हुए हम सभी हरिद्वार कुंभ मेले में जा रहे थे। परंतु हमें बिल्कुल भी अंदेशा नहीं था कि आज जो हमारे साथ हरिद्वार में होने वाला था उसे सोचकर भी हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं। दरअसल दोस्तों, जब आदर्श जी अपने परिवार के साथ हरिद्वार कुंभ मेले में पहुंचे, उस दिन शाही स्नान होने की वजह से हरिद्वार कुंभ मेले में बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी। ऐसे में जैसे तैसे करके उन्होंने अपने परिवार को संभाला और अपने पाँच साल की छोटी बच्ची को भगवान के दर्शन करवाए और अपनी मन्नत भी पूर्ण की। परंतु दोस्तों अचानक बहुत ज़्यादा भगदड़ मच जाने के कारण उनका हाथ अपनी पाँच साल की बेटी से छिटक गया और भीड़ में उनकी पाँच साल की छोटी सी बच्ची कहीं लापता हो गई। वो भीड़ के साथ निरंतर चले जा रही थी। ऐसे में वह एक घाट पर पहुंची जहां पर पैर फिसलने से वो गंगा नदी में गिर गई। इधर आदर्श जी और उनकी पत्नी बहुत ज़्यादा परेशान हो गए थे क्योंकि उस दिन हरिद्वार कुंभ मेले में बहुत ही ज़्यादा भीड़ थी। ऐसे में उसे ढूंढना उनके लिए बहुत मुश्किल हो रहा था। फिर भी उन्होंने उसे ढूंढने के लिए एड़ी से लेकर चोटी तक का जोर लगा दिया। कितनी ही बार उन्होंने माइक में बच्ची का नाम भी अनाउंस करवाया, परंतु वह छोटी बच्ची कैसे पहचान पाती, वो तो नदी में गिर चुकी थी और उसकी हालत उस समय बहुत खतरे में थी।
उस समय आदर्श जी की स्थिति बहुत ख़राब हो चुकी थी। उन्होंने हमें बताया कि उस समय मेरी पत्नी ने मुझसे कहा कि क्या हमारी बेटी अब हमें वापस मिल पाएगी। ये बात सुनकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे। मैंने उससे कहा कि महादेव पे भरोसा रख और हम पास स्थित महादेव की शिवलिंग के पास बैठकर उनसे प्रार्थना करते रहे। हम दोनों ने महादेव से प्रार्थना करी कि बहुत सारे उपाय आजमाने के बाद और बहुत प्रयासों के बाद हमारी छोटी बच्ची का जन्म हुआ है, कृपया करके वापस हमें इसे लौटा दीजिए, हम तो आप ही के द्वार आए थे। उसके बाद दोस्तों कुंभ मेले की गंगा नदी में एक बहुत ही बड़ा चमत्कार हुआ, जिसे देखकर सिर्फ आदर्श जी ही नहीं बल्कि कुंभ मेले के सभी दर्शनार्थी हैरत अंगेज रह गए। अचानक नदी में पड़ी वह पाँच साल की बच्ची नदी से निकलकर हवा में उड़ने लगी और ऐसा दृश्य देखकर सभी लोगों का ध्यान उसके ऊपर चला गया। सभी यही सोच रहे थे ये कैसा चमत्कार है और ये कैसे हो सकता है। आदर्श जी ने देखा कि यह तो उनकी ही प्यारी बच्ची है, तब वे फटाफट दौड़कर उसे बचाने चले गए और जब वे अपनी बच्ची को बचाकर वापस किनारे पर लेकर आए तब उन्होंने देखा कि वह पूरी तरह से गीली है, परंतु अभी भी सही सलामत है। उसके बाद पास स्थित शिवलिंग पर उन्होंने शत शत नमन किया और ढोक भी दिए। और वहाँ आसपास जितनी भी भीड़ जमा हो गई थी वो उस बच्ची को कुछ इस प्रकार से देख रहे थे मानो उसमें भूत प्रेत का वास हो, इसलिए वो हवा में उड़ रही थी। परंतु आदर्श जी ये बात जानते थे कि ये उनके महादेव का ही चमत्कार है और उन्होंने ही उनकी बच्ची की जान बचाई है। अब दोस्तों वहाँ पर खड़े कुछ लोग ये भी कह रहे थे कि ये जो कुछ भी हुआ था रस्सी की वजह से हुआ था, परंतु उस जगह रस्सी आती तो आती किस प्रकार से। वाकई में ये महादेव का ही चमत्कार था। चलो जो भी हुआ हो, आदर्श जी की बच्ची की जान बच गई, ये सबसे बढ़िया हुआ। तो आज की वीडियो ने भी अगर आपको प्रभावित किया हो तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा और आप अपनी सत्य घटनाएं हमारे इंस्टाग्राम पेज Mahadev Miracle पर हमें भेज सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही लीजिए ताकि आपको हमेशा ऐसी चमत्कारिक घटनाएं रोजाना देखने को मिलती रहे। अभी के लिए आप सभी को हर हर महादेव।